ऐसे जब 20 साल पहले मैं खड़ा हुआ था ऐसे किसी ओफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि क्या है किसी डिरेक्टर के असिस्टेंट ने पूछा तक क्या है मैंने क्या एक्टर है बुले दिखने से तो लगते नहीं हो एक्टर हो तो क्या होता था कि इंडिस्ट्री मनला हम तो बस ऐसे ही चले गए था ऐसा समझता था वो और शिप्रम ये आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ इस चीज का कि मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं आक्टर बनने चाहता हूँ तो उन्हों ने भी मुझे डी मेरा क्या हाल होगा बट एक जिद थी एक जिद थी और हजारों लाखों मनलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्व यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो है ऐसा होता है लेकिन सब और सिचुएशन के बावजूद भी गए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब कर रहे हैं वो नहीं करना है तो अलग क्या करूँ अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेशनल स्कूल ओफ ड्रामा में आके ट्रेनिंग ली तीन साल मैंने अक्टिंग की पढ़ाई की वहां पे और अपनी एक क्राफ्ट के बारे में समझा के एक्चुली इस प्रेस्नालिटी में अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हूँ उसके लिए एजुकेशन की बहुत जरूरत है या जो भी आप काम कर रहे हूं उसमें क्राफ्ट उसका एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी होता है ऐसे ही हवा में नहीं के जैसा स्कुल उफ ड्रामा से और 2000 में मैं पहुंचके मुंबई मुंबई पहुंचने के बाद जब हम किसी ऑफिस में जाते थे इससे पहले चलन नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गए जैसे मैंने बताया क्या ओफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर है काम दोगे क्या तो बहले पहले हुलिया तो देख अपना तू तो ये हर बार सुनने के लिए मिलता था और वो बात भी सही थी क्योंकि उससे पहले क तरह कि लोग-like actor भी न सकते हैं, hero भी बन सकते हैं, star भी बन सकते हैं, ऐसे challenge था ही नहीं, मैं confident था因為 of my training मैंने training ली थी और अपनी craft के बारह में बहुत अच्छे से जानता था मैं और इस चीज़ के छesव confidence था मुझे कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल, या 30 साल 30 साल के बाद नमبر ज़रूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को टार्गेट नहीं किया टार्गेट नहीं दिया मैंने कि अगर 2 साल ट्राय करके देखताऊ उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा फिल्ड अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज का पैशन होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चाहलो ना तो पूरी दुनिया जुग जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी की जिद के लिए इस आदमी की जिद के आगे जुकना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुकती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे सेक्रिफाइस भी करने पड़ते हैं क्यूंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इमतहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटों में निप्टारा हो जाएगा हमेशा अपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए हमेशा अपने आपको अनकमफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिबल जो इमपॉसिबल है उसको पॉसिबल करने की शिद्दत पैशन आपके अंदर होने चाहिए वो हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे एक्सपरिमेंट हुए है यह सिफ इसी बिना पे हुए है पागलपन के जरीये ही हुए है यह सारे एक्सपरिमेंट एक मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप एक्सपरिमेंट करते हैं तो फैलियर भी होते हैं कई बार failure होते हैं कोई एक experiment करने के लिए कोई एक चीज़ करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला है बहुत बार failure हुए हम लोग लेकिन at least हमें इतने सारे failure होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से success नहीं मिल सकती for example Edison ने जब bulb का विशकार किया तो सो बार experiment किये अपनी जिंदिगी में सो बार experiment करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे formula ता ये था बल्ब बनाने का तो at least उसको ये उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला कि सो जो तरीके हैं सो तरीकों से बल्ब नहीं बनता ये भी पता चला उन failures में उसको जब हम लोग मुंबई आये तो हमें मालूम था हमारे पास personality नहीं है हमारे पास back नहीं है यह हमारे father दादा परदादा तो film industry में है नहीं हम ही है तो हमें क्या करने चाहिए इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे उनका experience सुनते थे उनको observe करते थे तो I think मेरे पास 15 साल तक 10 साल, 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकेंड के रोल करके घर में आके बढ़ जा तो पूरे साल के खाली बटे रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज़ थी कि लोगों के बीच में रहते थे लोगों के बीच में रहने से ये एहसास हो आमें कि तरह तरह के लोग है लेकिन हमारी इंडेरी में सिर्फ एक ही तरह की acting होती है हुजारो करोरो लोग हैं इस दुनिया में लेकिन acting सिर्फ एक ही तरीके से होती है हमारे ह disp तो मुझे लगा यहार, मैं तो train भी हूँ मुझसे एपनी art भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूँ तो यह तो सबसे अच्छा सूत रहे है इस से तो मैं बहुत कुछ कर जाओंगा तो जब यह सूत पता चला मुझे कि अब मैं यह जो हजारों लोगों को मैंने अब्जर्ब किया है अब जब भी मुझे कोई रोल मिलेगा उनी में से वो एक इंसान होगा उसी में वो ठाकरे बाड़ा साथ ठाकरे होगा उसी में मंटो होगा उसी में गणेश गायतुन्डे होगा उसी में फैजल खान होगा उसी में माजूमदार साथ होगे तो इस तरह के ये कब हुआ जब मैंने लोगों, हमने लोगों को अब्जर्व करना शुरू किया, लोगों के बीच में रहे, मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी, जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था, आप fortunate अपने आपको समझने लगा था, कि thank God, कि मुझे ऐसे ऐसे लोग चांस होता है आपके पास, कि कैसे उस, उसमें आप अपना observation, experience, जब आपको काम मिलेगा, वो उसमें लगाएंगे आप, तो मेरी लाइफ बहुत ही, आज जब मैं सोचता हूँ कि यार ये तो बहुत ही अच्छा हुआ तो जो 15, 10, 12 साल में बिना काम के गुजारे, जो लोग करता है उनसे, कि उनको लगता है कि यार ये तो मेरे पोडोस का ही, आसपास का ही ये बंदा है, मैंने देखे हैं इस तरह के लोग, I think यही हमारी सबसे बड़ी जीत है, as an actor. अपकोस स्टेगल में बहुत सारी चीज़े सैक्रिफाइस करनी पड़ती है, क्योंकि खुजली आपको हुई है, आप ही को मिटानी पड़ेगी, ये नो, आप जो आप हैं वो आपने बनना चाहा था, और अगर disappointment आ रहे हैं, तो आप तो complain भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप ही ने चाहा था ये बनना. तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था, 10-12 साल जब स्ट्रगल हो गए तो मेरे बहुत जादा वो भी हुआ, क्यार छोड़के चले जाते हैं, कुछ काम मिलनी रहा है, क्या हो रहा है, कुछ पता नहीं, I don't know, मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा. फिर यह होता था कि नहीं, मेरी मदर जो है न, एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा, तब मोबाल लुबाई नहीं आये थे, पेजर आये थे, तो पेजर यहाँ पे लगा के चलते थे हम लोग. जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है न, थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है, डिप्रेशन में है, क्योंकि काम नहीं मिल रहा, तो मेरी मदर मुझे एक लेटर लिखती थी, लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी, बारा साल में कचरे के दिन भी बदलते हैं, तो तो इनसान है, तो तेरा दिन भी बदलेगा, तो उन सब चीजों को देखके, कोई एक शेर, कोई एक कोटेशन, कोई इस तरह की जो मोटिवेशन, मोटिवेट करती हैं, जो लाइन्स आपको, उनका रहना, उन पर बिलीव करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि वही आपको संबल देती हैं, मजबूती देती हैं, ताकत देती हैं, और मैं जिस गाउं साय था, डिस्टिक मुझा फरनेगर के छोटा सा गाउं था, बुढ़ाना, जब हमने शुरुआत की थी, महां पर जब मैं था, महां पर लाइट भी नहीं थी, एक गंटे के लिए रात में कभी आ गई, या एक महिने के बाद हलका सा मुझा दिखा के चली की, इस तरह लाइट इस तरह होती थी, वोई लैम्प में पढ़ना है, स्टार्ट किया, लैम्प, तो छोटे से गाउं से आने के बावजूद, फिर दिल्ली, मतलब छोड़ा सा उससे बड़ा शेहर भी हमें बू, ऐसा लगता था, पतनी क्या है, मतलब डर लगता था, मैं जब मुंबई में आया था, तो मैं पंद्रह दिन तो घर से बाहर ही नहीं निकला था, क्योंकि इतनी स्पीड देख रहा था मैं, कि इतनी स्पीड में तो हम चली नहीं पाएंगे, इस शहर के साथ, शायद हम इसली नहीं जा सकते थे, कि बहुत सारे डर थे, वापस अगर चले गए, तो थेटर के जो मेरे दोस्त थे, वो बोलते, क्यों भाई, वापस आगे तुम भी, जैसे बहुत सारे लोग वापस आ रहे, तो तुम भी वापस आगे, चलो लग जाओ, ठेके, गाउं में इसली न बनने की, एक्टर बनने की, तो ये बहुत सारे डर थे, जिसकी वज़े से मैं अपने ना तो गाउं जाता था, ना जहां से ट्रेनिंग ली थी, दिल्ली से नमा जाता था, मैं, जो भी है, मरना जीना मुंबई में ही होगा, रेबा सक्सिस की, सक्सिस अगर 30 साल बाद भी मि तब तयार रहना चाहिए, सक्सिस की कोई डेट नहीं होती, कोई तारिख नहीं होती, कोई टार्गेट नहीं होता कि इतने ही दुनों में मिल जाएगी, इनसान का काम होता है, I think मुझे लगता है, मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको के रहना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि passion से क्या होता है, जिस भी आप field में होते हैं, उसकी details, detailing's मिलनी शुरू होती है, जैसे जब आप समंदर में देखते हैं, समंदर के जब गोता मारते हैं, नीचे जाते हैं, तो आपको एक धीरे धीरे बहुत कुछ दिखाया देना श वो हर फील्ड ऐसे ही होता है, उसमें असी संभावना ही होती है, इतनी पॉसिबिलिटीज होती है, कि, I think दुनिया का हर काम में इतनी पॉसिबिलिटीज सिर्फ अगर एक दर्जी है, पैंड सीता है, एक हजार तरीकी की पैंड सी सकता है, अगर वो चाहे तो, अगर उसने नहीं चाहा, तो जो ट्रेंड चला रहा है, वो इसीता जाएगा, लिकरन अगर उसने चाह लिया, कि मैं ऐसा कुछ, मैं ऐसा कुछ करता हूँ, तो एक हजार तरीकी की पैंड उसी में, एक हजार तरीकी किसी देगा वो पैंड, ऐसे हर फिल्ड में पॉसिबिलिटिस बहुत होती है, और एक पर्फेक्शन होता है, एक हम लोग उने ट्रेनिंग इसलिए लिए कि पर्फेक्शन आजाए अपने काम में, जैसे एक मैंने एक्जाम्पल सुना था कि, ये छोड़ी-छोड़ी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ, ये चुकि मैंने बच्पन में सुनी थी, उन्ही को अपनी लाइफ बना के आगे बढ़ा, तो आज यहां पे हूँ, इसलिए वो छोड़ी-छोड़ी चीज़ें बहुत काम आती है, कि उनको सुनना बहुत जरूरी होता है इनसान के लिए, बताते हैं कि एक बहुत बड़े, पता नहीं ये सच है, जूट है, मुझे इतना जाद नहीं मालूम, बट कोई बहुत बड़े इनसान हुए, लेकिन वो पहले मौची थे, जूता सीते थे, लेकिन जूता जहां से सीते थे थे ना, वहां से कभी फटता नहीं था वो, बले दूसरी जगा से फट जाए, लेकिन वहां से नहीं फटता था, क्योंकि उसका पैशन था, जूता सीना, काम भले ही वो है, लेकिन उस काम में भी उनका पैशन है, तो इसी वज़े से वो इतने popular होते चले गए क्यार जूता फढ़के लेकिन सिल्वाना वहीं जाके है क्योंकि आगर उन्हें सीधिया वहाँ पर जिंदे की पर वहाँ से जूता नहीं फढ़ेगा तो छोटी-छोटी चीजों में यह जो perfection, passion, यह सारी चीज़ों तो यह आपका आगे बढ़ाती है बहुत आगे ले जाती है लेकिन उसके वही है कुछ चीजों का होना वाकिए बहुत जरूरी होता है फिर experience आपका आपकी knowledge जिसे मेरा मानना है कि मैं कभी मेरे सामने लकी ली कोई चीज नहीं हुई कि मैं लकी ली यहां तक कहुँच गया आज जो आप प्रोमो देख रहे थे जो क्लिपिंग्स देख रहे थे मेरी मैं लकी ली नहीं पहुँचा हूँ यहां पे मैंने उसके लिए मैनत की है मैंने उसके लिए नॉलिज इकठी की है मैंने उसके लिए ट्रेनिंग ली है